आज जो ट्रांस्पोर्ट के सुद्ध है हमारे पास है 18 सदी में वैसा कुछ भी नहीं था कई मुसीबतों का सामना करके लो एक जगे से दूसरी जगे जाते थे ट्रांस्पोर्ट में सुधार तब हुआ जब 19 सदी की रेल करांती आई उस समय ऐसी ऐसी जगों पर रेलवे ट्रेक पहुचाए गए जहां पर पहुचना ही बहुत मुस्किल था इस वीडियो में आप ऐसे ही कुछ खतरनाख रेलवे ट्रेक के बारे में जाने गए ये रेलवे रूट अमेरिका के अलास्का परांत में बनाया गया है इसकी लंबाई 176 किलोमेटर है इसे 19-वी सदी में खोला गया था 1982 में जब कोईला उद्योग धस गया तब इसे बंद करना पड़ा फिर 1988 में इसे दुबारा से प्रेटन के लिए खोल दिया गया इस ट्रेक के एक तरफ पहाड़ी तता दूसरी तरफ गहरी खाई है जिसे देखकर आपकी आँखे भी डर के मारे बंद हो जाएंगी ये पूरा ट्रेक एक बरफिले छेतर से होकर निकलता है नमबर दो, ट्रेन ए लॉस, न्यूब्स, अर्जेंटीना ये ट्रेक इतनी उचाई पर है जहां हमेशा बादल छाय रहते है और ट्रेन को बादलों से होकर गुजरना पड़ता है जिसके करण इसे ट्रेन औफ लाउड भी कहा जाता है अंदीर परवत माला से होकर गुजरने वाला ये खुबसूरत रास्ता नौर्थ वेस्ट अर्जेंटीना से होता हुआ चिली की सीमा तक जाता है 1948 में 27 साल की मैनस से बनाया गया ये ट्रेक आवाजाही के लिए सुरू हुआ 4220 किलोमेटर की उचाई पर काम करना इंजिनियर और वरकर के लिए बहुत मुस्किल था इस ट्रेक पर 21 सुरंगे 29 पुल और 13 इनलेंड ब्रीज हैं और पूरा ट्रेक जिग जग नुमा सेप में बना हुआ है कुछ जगाओं पर तो रेल आपको साफ की तरह घूमती हुई नजर आईगी नंबर 3 कुरंदा सिनिक रेलवे औस्ट्रेलिया यह 34 किलोमेटर लंबा रेल ट्रेक 1882 से 1891 के बीच औस्ट्रेलिया में बनाया गया जो की एक घने जंगल से होकर गुजरता है जो विश्व धरोहर, बेरन नेशनल पार्क और मैक एलिक्टर रेंज को जोडता है यह रास्ता कई गहरी खाईयों, खुबसूरत जर्नों और तीके मोडों से भरा हुआ है एक जर्ना तो ऐसा है कि जब रेल वहां से गुजरती है तो जर्ने का पानी यात्री को भिगो देता है नंबर 4 जॉल्स टाउन लूप रेल रोड, कोलरेडो, अमेरिका 7.2 किलोमेटर लंबा यह रेलवे ट्रेक, नेरो गेज पर बना हुआ है जिसका मेन करण दो पहाड़ों को जोड़ना है 1877 में बना यह ट्रेक, 640 फिट की खड़ी चड़ाई परिस्तित है जिन लोगों को उचाई से डर लगता है, वो लोग इस ट्रेक पर जाने का परहेज करें इस ट्रेक की उचाई इतनी ज़्यादा है कि ट्रेन बहुत ही साफदानी और दीरे दीरे इस ट्रेक से गुजरती है नीचे हजारों फिट गहरी खाई और उपर फराटे से गुजरती ट्रेन सबको रोमांचित करती है नमबर पांच, चेन्नेई टू रामेस्वरम रूप, इंडिया 1914 में बनाया यह पुल समुदर के उपर बना है, जो की 2.56 किलोमेटर लंबा है साउथ इंडिया में बना यह पुल, चेन्नेई सहर को रामेस्वरम से जोडता है यह पुल बीच में से खुलता भी है, ताकि जहाज और फैरी आसानी से आ जा सके कंक्रीट के 145 पिलर्स पर, तिका यह ट्रैक हमेशा समुदरी लहरों तथा तूफानों के निसाने पर होता है यह ट्रैक बहुती रोमांचक भरा है, पानी का इस्तर कई बर इतना बढ़ जाता है कि ट्रेन पानी को चीरते हुए आगे बढ़ती है दोस्तो इन ट्रैक में आपको कौन सा ट्रैक सबसे ज़्यादा पसंद आया हमें कमेंट करके जरूर बताए और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शियर करें ताकि यह जानकरी सबको पता चल सके और चैनल को सब्सक्राइब भ करें!